हेलो फ्रेंड्स, इस बार हम part 2 लेकर आए हैं। पिछले बार जो फार्मूला मैंने बताया था ट्रिक cubic root निकालने का, अब इस बार उसका दूसरा पार्ट है ये। cubic root कैसे निकालते हैं हम सभी को पता है, लेकिन इस सेशन में हम सीखेंगे कि cubic root निकालने का ट्रिक क्या है। तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है हमारे पास ये चीज़ ध्यान में रखना। क्या है ये नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और 10 तक के नंबर का cubic root, यानी कि 1 8 27 64, ये सब हमें पता है। और उसका लास्ट डिजिट क्या होगा, लास्ट डिजिट हमें पता होना चाहिए, तो वो यहाँ से हम निकाल लेंगे कि इसका लास्ट डिजिट क्या है, इन सब का लास्ट डिजिट क्या है, यहाँ लिख लेंगे। अब हमें करना क्या है कि अगर कोई भी नंबर जो एंड होता है 1 से, 4 से, 5 से, 6 से या 9 से या 0 से, तो उसको हम वैसे ही रहने देंगे। लेकिन कोई नंबर अगर उसका लास्ट डिजिट एंड होता है 2 से या 8 से, 3 से या 7 से, तो क्या करेंगे कि हम उसको दूसरे नंबर के साथ फ्लिप कर देंगे। दूसरा कौन सा नंबर, जैसे यहाँ 2 है एंड में, तो हम इसके नंबर 8 से उसको चेंज कर देंगे। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे देखते हैं कि जैसे हमारे पास एक नंबर है 185, 193, तो इसका लास्ट डिजिट क्या है हमारे पास 3 है ना। तो हम यहाँ पे क्या लिखे हैं कि look at the last digit, तो हमें मिला 3। अब हमारा फॉर्मूला कहता है कि अगर नंबर के एंड में 3 होगा तो फ्लिप करेंगे। फ्लिप किससे करना है, तो इसमें 3 कहाँ है, यहाँ, तो फ्लिप करेंगे 7 से, है ना। तो इन 3 डिजिट्स के बदले हम यहाँ पर लिखेंगे 7, ठीक है। बात समझ में आई। 3 है तो 7 के साथ फ्लिप कर दिए, क्योंकि हमारा रूल ये कहता है कि फ्लिप 4, 2 और 8, 3 और 7, तो 3 है तो 7 के साथ फ्लिप कर दी। अब बचा हमारे पास 185, तो हम क्या यहाँ है, इग्नोर लास्ट 3 डिजिट्स, ठीक है। तो हम पीछे के 3 डिजिट को इग्नोर कर देते हैं, हमारे पास आएगा 185। अब 185 का सबसे क्लोजेस्ट नंबर किसका क्यूब है, तो यहाँ देखते हैं 125, 216। तो फॉर्मूला के अकॉर्डिंग विदाउट गोइंग ओवर, तो हमें ओवर नहीं जाना है, यानी 185 है तो हम लेंगे 5, यानी 185 के बदले यहाँ पर आएगा 5, तो हमारा आंसर हो जाएगा फिफ्टी सेवन। ठीक, एक तो ये हो गया एग्जाम्पल। अब एक एग्जाम्पल देखते हैं हम जिसमें डिजिट के एंड में सिक्स हो, तो उसके लिए हमने कहा कि सेम होना चाहिए, वो फ्लिप नहीं होगा, तो सिक्स होगा। तो हम इन तीनों के बदले में क्या कर देंगे, यहाँ पर सिक्स लिख देंगे। और यहाँ पे हमारे पास सिक्स थर्टी सिक्स है, तो सिक्स थर्टी सिक्स का क्लोजेस्ट देखते हैं यहाँ पे क्या है, five hundred twelve and seven twenty nine. तो हमें ओवर नहीं जाना है, तो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व का नंबर लेते हैं एट, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा एट। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा एट्टी सिक्स। तो ऐसे ही आप भी चेक करिए और कैसा लगा वीडियो comment section में ज़रूर बताइएगा। Thank you.